शहर के गिरवाई थाना क्षेत्र के 12 बीघा क्षेत्र में स्थित एक सबमर्सिबल फैक्ट्री में सोमवार की रात हुई चौकीदार की हत्या से 24 घंटे के भीतर ही पुलिस ने पर्दा उठा दिया है। इस मामले में फैक्ट्री में पहले कार्यरत रहे दो बदमाशों को पकड़ा गया है। मुकेश और संदीप जाटव नामक इन युवकों ने रविवार सोमवार की दरमियानी रात फैक्ट्री में पीछे के रास्ते से घुसकर चौकीदार मानिक चंद्र जैन की इसलिए हत्या कर दी थी क्योंकि उसने दोनों आरोपियों को पहचान लिया था। आरोपी फैक्ट्री से सबमर्सिबल पंप और दूसरा सामान चोरी करने आए थे। बदमाशों को देखते ही चौकीदार ने ललकारा था, लेकिन अधेड़ उम्र का चौकीदार इन हट्टे कट्टे बदमाशों को काबू नहीं कर सका। बदमाशों ने उसके सिर में गंभीर चोट पहुंचाकर निर्मम हत्या कर दी और शव को घसीटकर उसकी कोठरी में डाल दिया। चौकीदार मानिक चंद्र जैन के शरीर पर कई स्थानों पर चोटों के निशान थे, इसलिए पुलिस ने सोमवार सुबह ही हत्या का मामला दर्ज कर लिया था। इस मामले में पुलिस ने फैक्ट्री के 26 ऐसे लोगों को छांटा था जो पिछले एक साल के दौरान वहाँ काम कर चुके थे अथवा छोड़कर जा चुके थे। संदीप और मुकेश पर पुलिस की निगाह गड़ गई थी क्योंकि वे अपने घरों से गायब थे। इस दौरान पुलिस ने फैक्ट्री में काम करने वाले दूसरे कर्मचारियों से एक एक कर पूछताछ की थी। उन कर्मचारियों ने भी संदीप और मुकेश पर संदेह ज़ाहिर किया था। पुलिस ने आरोपियों के कब्जे से फैक्ट्री में लगे सीसीटीवी के डीवीआर को भी बरामद कर लिया है। बदमाशों को पता था कि यह डीवीआर कहां रखा रहता है और उनकी पूरी हरकत कैमरे में कैद हो सकती है, इसलिए वह साथ में डीवीआर भी लूट कर ले गए थे। पुलिस ने लैपटॉप, मृतक का मोबाइल, डीवीआर सहित दूसरा सामान बरामद कर लिया है।
ये थाना गिरवाई क्षेत्र में एक सबमर्सिबल पंप असेंबल करने की एक फैक्ट्री है और उसमें कल ये सूचना मिली कि वहाँ जो सुरक्षा का कार्य करता है, गार्ड का कार्य करता है, उस व्यक्ति की हत्या हो गई है। मौके पे तुरंत मैं स्वयं एडिशनल एसपी, सीएसपी और थाना गिरवई का पूरा बल वहाँ पे पहुँचा था। इसके अलावा क्राइम की टीम को भी वहाँ बुलाया गया था और जो देखने पे पाया गया वहाँ पे एक मानिक जैन नाम का व्यक्ति, उसके गले पर और सिर पर चोट करके उसकी हत्या की गई थी और वो एक छोटी सी कोठरी या छोटा सा कमरा जिसमें वो रहता था, वहाँ पलंग के नीचे उसकी लाश पड़ी हुई थी। अंदर जब ऑफिस और अन्य जगहों का हमारी एफएसएल टीम ने निरीक्षण किया तो ड्रॉर वगैरह खुले थे, दरवाज़ा टूटा था और सामान उथला पुतला था। इससे प्रथम दृष्टया सिद्ध हो रहा था कि ऐसे व्यक्ति ने जो कि लूट या चोरी के उद्देश्य से अंदर घुसा, इसकी हत्या की है। आ, इसमें टीम कई सारी टीमें लगाई गई और अलग-अलग तरीके से इसमें इन्वेस्टिगेशन प्रारंभ किया गया। आसपास के लोगों से पूछताछ किया गया, मृतक के मोबाइल का सीडीआर निकाला गया और कुल मिला के 26 आदमी इस फैक्ट्री में काम करते हैं, उन सभी की प्रोफाइलिंग की गई और पूर्व में जो लोग छोड़े इस फैक्ट्री में काम करते थे, नौकरी छोड़ के गए थे, पिछले दो साल के ऐसे व्यक्तियों की लिस्ट ली गई और पूरी चार छः टीमें लगा के पूरा दिन भर इसमें काम किया। तो सीसीटीवी, ग्राउंड इंफॉर्मेशन और जो नौकरी छोड़ के लोग गए थे उसमें एक व्यक्ति कॉमन आया और उसकी पहचान कर ली गई और जब उस व्यक्ति की तलाश की गई तो वो घर पे नहीं मिला। फिर उसका पतासाजी के लिए मुखबिर लगाए गए। फाइनली लेट नाइट उसका पता चला और गिरवाई की टीम ने उसको पकड़ा तो उसने अपना अपराध स्वीकार किया। उसके साथ एक अन्य आरोपी भी था और जैसा कि मैंने बताया, यह व्यक्ति इसी सबमर्सिबल कंपनी में छः माह पूर्व नौकरी करके छोड़ चुका था। ये चोरी के उद्देश्य से अंदर घुसे थे कि चौकीदार पे या ऑफिस में कुछ पैसा मिलेगा, परंतु चौकीदार ने इसको पहचान लिया और पहचानने के कारण इसकी हत्या कर दी गई। इसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि फैक्ट्री के अंदर तीन सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, जो घटना स्थल पहले बाहर झगड़ा हुआ उसको भी कवर करते हैं और दो सीसीटीवी कैमरे अन्य लगे हैं। ये चूंकि फैक्ट्री में कार्य करते थे, इनको मालूम है कि डीवीआर कहाँ रखा था। ये डीवीआर का भी वायर काट के इसको अपने साथ ले गए थे। वो डीवीआर पुलिस ने बरामद कर लिया है, उसकी हार्ड डिस्क इंटैक्ट है। अभी हम उसको विधिवत अपने एक्सपर्ट के साथ चलवाएंगे तो ये एक महत्वपूर्ण साक्ष्य रहेगा। इसके अलावा जो ग्राउंड इन्फॉर्मेशन है और जो अन्य सीसीटीवी हैं, इन सभी से कोशिश हमारी रहेगी इसको जघन्य और सनसनीखेज में अपराधों में लाके और अच्छा एविडेंस करके माननीय न्यायालय से इनको कड़ी से कड़ी सजा दिलाई जाए। ये।
टाइम एट Madhya Pradesh के लिए ग्वालियर से ब्यूरो रिपोर्ट।
मैं हूँ सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं time eight Madhya Pradesh. Time eight Madhya Pradesh आपका अपना चैनल है। अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, फॉलो करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।